आज बनाते हैं हम सबका फेवरेट मैंगो से सिर्फ एक मिनट में सुपर टेस्टी डेजर्ट, जिसे एक बार खाया ना तो उसका एडिक्शन हो जाएगा। तो आइए देखते हैं इसकी एक क्विक सी रेसिपी। मैंने आधा कप ना एकदम गाढ़ा दही लिया है, ये एकदम काफ़ी थिक है। आप चाहें तो ना ग्रीक योगर्ट भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने जो हमारा घर का दही होता है ना उसको थोड़ी देर के लिए ना छन्नी पे रख दिया था तो उसका एक्स्ट्रा पानी निकल गया। अब मैं इसको हल्का सा विस्कर की हेल्प से विस्क कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा लाइट और फ्लफ़ी सा हो जाए। मिठास के लिए ना मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ कंडेंस मिल्क। आपके पास अगर कंडेंस मिल्क नहीं हो तो आप इसमें पिसी हुई चीनी या फिर शहद भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा ही डाला है, टेस्ट करके देख लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें स्वीट बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके फ्लेवर को थोड़ा सा एनहांस करेंगे, इसके लिए मैं थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। अब मैंने ना आधा मैंगो कट कर लिया था एकदम छोटे छोटे पीसेस में, तो मैं इसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल रही हूँ। जैसे ज़रूरत होगी हम आगे डाल लेंगे। हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे और आप इसमें ना कोई भी वेरिएशंस कर सकते हैं। मैंगो की जगह आप चाहें तो इसमें ब्लूबेरीज, स्ट्रॉबेरीज वगैरह भी डाल सकते हैं। इसमें कोई भी परफेक्ट मेजरमेंट वगैरह नहीं है, आप अपने प्रेफरेंस से, अपनी चॉइस से आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो ये एकदम रेडी है। अब मैंने यहाँ पर एक प्लेट में ना पार्चमेंट पेपर या बटर पेपर होता है ना वो लगा लिया है, ये ज़रूर लगाएँ। और फिर मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन इसमें डाल दिया है। आप साइज़ अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। मैंने इसके ना चार पीसेस बनाए हैं और अब हम इसको फ्रीज़ कर देंगे। एक इसे एकदम हार्ड फ्रीज़ करना है तो आप इसे चाहें तो ओवरनाइट भी फ्रीज़ कर सकते हैं। ये देखिए ऐसा होना चाहिए, एकदम परफेक्ट है। आप चाहें तो ना ऐसे भी इसे इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं ना इसमें एक और स्टेप करने वाली हूँ। हम इसे ना और टेस्टी बनाने वाले हैं, तो मैं इसको चॉकलेट में कोट करूँगी। मैंने हंड्रेड ग्राम्स के जितनी ना डार्क चॉकलेट ले ली है, छोटे पीसेस में कट करके इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा वर्जिन कोकोनट ऑयल, आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल ऑयल भी डाल सकते हैं। उसको फिर डबल बॉयलर या फिर आप इसको माइक्रोवेव में मेल्ट कर लें। चॉकलेट हमारी मेल्ट हो गई है। अब ये चेक कर लेंगे कि बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है चॉकलेट। और फिर ये जो हमने योगर्ट के पीसेस बना के रखे थे ना बार्स, उसको हम इसमें डाल देंगे। ये काम हमें एकदम फटाफट से करना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएं। और ये देखिए अच्छे से कोट किया है। एक्स्ट्रा चॉकलेट को हम शेक करके अलग कर लेंगे। और फिर मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक की शीट ले ली है, आप चाहें तो बटर पेपर में या फिर किसी प्लेट में भी इसको कर सकते हैं। अंदर फ्रोज़न योगर्ट है ना तो बहुत जल्दी सेट हो जाएगी, तो फटाफट से मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट और थोड़ा सा सॉल्ट डाला है। फिर ना हल्का सा जो है ना सॉल्ट का स्प्रिंकल ज़रूर करें, बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। आप रेसिपी को एक बार ट्राई करेंगे ना आपको मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि जब मैंने भी पहली बार इसको बनाया ना तो मुझे नहीं पता था कि इसके रिजल्ट्स इतने अमेजिंग होंगे। आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करें। तो ये चॉकलेट में कोट हो गए हैं। अब मैं इसको ना फ्रीज़र में रख रही हूँ पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से एक बार और सेट हो जाए चॉकलेट हमारी। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद ये कितने बढ़िया से चॉकलेट हमारी सेट हो गई है। ये देखिए वाओ, कितना बढ़िया लग रहा है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.